वेद ग्यान का अद्भूत भंडार हैं जिसमें पूरे ब्रह्मांड के रहस्त समाय हुए हैं वेदों में यदि सवी विध्याओं का रहस्त बताया गया है तो उन्हें सुरक्षत रखने के दिब्व उपाय भी दिये हैं लेकिन उन्हें पढ़ने और समझने के लिए उतनी ही दिव द्रश्टी का होना जरूरी है दोस्तों ब्रह्मांड के अधुत रहस्यों को जानने के लिए वेग्यानिक भी सदा आतो रहे हैं हमें पढ़ाये गया है कि 19-पी सताबदी में प्रकाश की गती की गणना जैम्स क्लर्क मैक्सवेल ने की थी परन्तु उनसे पहले ही चवदुई सताबदी में महरशी शायन ने रिगवेत के आधार पर प्रकाश की गती की गणना करड़ा ली दोस्तों महरशी शायन ने रिगवेत की आधार पर प्रकाश की गती की गणना की थी और जो श्लोक आपा भी देख रहे हैं उसका अर्थ होता है हे सूर्य तुम तीवरगामी एवं सर्वसुदर तथा प्रकाश के दाता और जगत को प्रकाशत करने वाले हो इसी पर भाशे करते हुए महरशी शायन ने लिखा था तथा इस प्रते योजना नाम सहत्रम द्वे श्रते द्वेचा योजेने एकेने निमर्शादीन क्रममान इसका अर्थ होता है आधे निमेश में 2202 योजन का मार्ग ग्रमण करने वाले सूर्य तुम्ही नमस्कार है और रिगवेद में वर्णित इस श्लोक के आधार पर जब आधुनेक वेग्यानिकों ने प्रकाश की गती का कैलकुलेशन किया तो वो कैलकुलेशन हाल ही में और जिन लोगों को ये पता था कि ये बात यजरवेद में लखी है कि सूर्य इस्थर नहीं है वो यजरवेद का मजाग बनाने लगी धीरे धीरे साइंस और ज़्यादा डैबलब हुई और फिर एक डिसकबरी हुई जिसमें बताया गया कि सूर्य गैसों का एक पिंड है ज इकीवे गैलेक्सी के भी चक्कर लगाता है दोस्तों सूर्य प्रदूशन ना सक भी है इस बात का उलेक अथर वेद में मिलता है आप अभी जो मंत्र देखा है इसका अर्थ होता है शूर्य का प्रकाश दिखाई देने वाला और ना दिखाई देने वाला सभी प्रकार के प लोग देख रहे हैं इसका अर्थ होता है चंद्रमा का स्वयम का प्रकाश नहीं है वह प्रत्वी का एक मात्र उपग्रा है और वह सूरी की किरणों से प्रकाशित होता है दोस्तों हमें ये पढ़ाया जाता है कि नासा और आज के आधुनेक वैज्ञानिकों ने हमें ये बता प्रकाशित है और सभी ग्रहस की परिक्रमा कर रहे हैं परन्तु अगर आज भी हम किसी हिंदु मंदर में चले जाएं जहां पा नवग्रहों की स्थापना हो तो नवग्रहों में सूरे सबसे केंद्रमें ही देखने को मिलता है विज्ञान से भी कई सदियों पहले चार परिक्रमा करते हैं ब्रम्हांड में अनेकों शूर्य होने की बात का प्रमाड रिगवेद में बरनित इस मंत्र द्वारा मिलता है और ये मंत्र है सब्त दिशो नाना सूर्यहा देवा आदित्या ये सब्ता यानि सूर्य अनेक है और यहां साथ सूर्य से तात पर्य साथ सौ तब वेदों में प्रमान्ट के बारे में कई रहसे मंत्रों को बारह पताए गई थे जिसकी खोज आज वी हजार वर्ष पहले। हमारे रिशी मुनी आज ही साइन्स और टेक्नोलोजी से कही आगी है आज बहुत सारी स्पेस रिसर्च एजन्सियां हमारे ही वेदों में ऐसा क्यू ढूंट रही है जिससे उनको किसी नई खुश का पता चरपा है दोस्तो अगर ये वीडियो देखने के बाद अपने सनातनी होने पे गर्भ हुआ हो तो कमेंट में जैशी रांग जरूर लिखिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साइज शेयर जरूर कीजे और आगे आने वाली हर नौलेग गौल और इंफॉमेटर वीडियो से पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बैल आइकोन को प्रेस जरूर हीजी